थर्टी नाइन्थ मंथ है जहाँ पे जो इनफ्लोज है mutual funds के अंदर वो अभी भी पॉजिटिव है। एंड जो mutual fund inflows है मई के महीने का जून में आया है, जून का अगले महीने में फिर आएगा जुलाई में, जो कि अगेन जून में भी बढ़ के ही, ही आएगा, जुलाई में जो डेटा आएगा जून के बारे में। अभी जो मई के महीने की हम बात करते हैं तो ऑल टाइम हाई पे mutual fund के इनफ्लोज जा चुके हैं, जो कि अराउंड 35,000 करोड़ के पास जा चुके हैं। अप्रैल में 16% का डिप आया था, हमने देखा था, क्योंकि मार्केट थोड़ी सी वहाँ पे अच्छी चल गई थी और मई के महीने में फिर वॉलेटिलिटी बढ़ी तो इंक्रीमेंट बढ़ा, तो लगभग 18-19 हजार करोड़ के आसपास अप्रैल में इनफ्लो गया था और वहां से सीधा 83% का जंप मार के 35,000 करोड़ के ऑल टाइम हाई पे पहुंच चुका है mutual funds के अंदर में इनफ्लोज। इससे पहले जो सबसे हाईएस्ट इनफ्लो था वो मार्च 2022 में गया था, जो कि 28,000, 28,000 करोड़ के आसपास का था। अगर यहाँ इस 35,000 करोड़, 35,000 करोड़ की बात करते हैं तो इसमें सबसे ज्यादा जो अपनी तरफ से योगदान जिसने किया है वो किया है सेक्टोरल mutual funds ने। 19,000 करोड़, 19,000 करोड़ रुपए सिर्फ सेक्टोरल फंड के अंदर डाले गए हैं, एक सिर्फ मई के महीने में। समझ रहे हो सेक्टोरल फंड्स में कितना ज्यादा पैसा उड़ेला जा रहा है। इसमें भी सबसे ज्यादा पैसा डाला गया है अगर आप मानो तो एचडीएफसी का जो मैन्युफैक्चरिंग फंड का एनएफओ आया था उसके अंदर में सिर्फ एनएफओ, एनएफओ में लगभग साढ़े नौ हजार करोड़, मतलब नाइन थाउजेंड करोड़ प्लस सिर्फ एनएफओ, एनएफओ में एचडीएफसी मैन्युफैक्चरिंग फंड ने उठा लिए थे। तो एचडीएफसी के एनएफओ जब भी आ रहे हैं भयंकर सक्सेसफुल हो रहे हैं। एचडीएफसी के डिफेंस फंड का एनएफओ आया था, मतलब जो उन्होंने सोचा था कि एक साल में जितना पैसा आएगा उतना एनएफओ में ही पैसा आ गया। अगेन मैन्युफैक्चरिंग फंड को भी लेकर जो वो सोच रहे होंगे कि एक साल में इनफ्लो आएगा, वो एनएफओ के टाइम में ही इनफ्लो आ गया। तो भयंकर पैसा हमें देखने को मिल रहा है अभी भी। एक समय समझ लो 50% से ज्यादा पैसा जा रहा है सिर्फ सेक्टोरल फंड के अंदर में जो इनफ्लो आ रहा है उसका। ये एक तरीके से अगर समझदारी के साथ लोग इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो अच्छी चीज भी है, लेकिन अगर बिना सोचे समझे पिछले एक साल का सिर्फ रिटर्न देखकर अगर इन्वेस्ट कर रहे हैं, कोई उनका व्यू नहीं है उन सेक्टर्स को लेकर, तो ये जो स्ट्रेटजी है वो बैकफायर भी कर सकती है। अगर बिना सोचे समझे, बिना एक गोल के साथ या बिना मतलब क्यों इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं ये नहीं उनको बताया, सिर्फ इसलिए इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं कि पिछले एक साल में 100% का रिटर्न मिल गया है, तो भयंकर बैकफायर करेगा और बहुत सारे इन्वेस्टर को मार्केट से बाहर निकाल के भी फेंक देगा ये सेक्टोरल फंड में इन्वेस्ट करने वाली स्ट्रेटजी। स्मॉल कैप की बात करते हैं तो अराउंड 2700 प्लस करोड़ का इनफ्लो गया है। मिड कैप की बात करते हैं तो 2600 करोड़ का इनफ्लो गया है और लार्ज कैप की बात करते हैं तो 660 करोड़ के आसपास का इनफ्लो है। तो देख रहे हो जहां पे मिड कैप स्मॉल कैप के अंदर वही ढाई हजार करोड़ का इनफ्लो गया है, लार्ज कैप के अंदर छह साढ़े छह सौ करोड़ का इनफ्लो गया है। सेक्टोरल funds के अंदर में 20,000 करोड़ का इनफ्लो चला गया। कहाँ जो डाइवर्सिफाइड funds है उनका Inflow देखो और जो सेक्टोरल फंड है उनका Inflow देखो, कहाँ इन्वेस्टर जा रहा है आप खुद समझ जाओगे। इसके अलावा अगर Index fund की बात करते हैं 4500 करोड़ के आसपास लगभग इतना Inflow सारे Index fund मिला के भी गया है यहाँ पे। इसके अलावा एस I Ps की हम बात करते हैं तो number of S I Ps around 50 lakh new S I Ps creation हुए हैं सिर्फ मई के महीने में। ये थोड़ा कम हुआ है, 60-65 लाख के पास अप्रैल में क्रिएट हुआ था, मई में थोड़ा घट गया है। अगर एसआईपी की वैल्यू टर्म्स में बात करें तो अप्रैल महीने से मई महीने में, अप्रैल में पहली बार 20,000 करोड़ का मार्क क्रॉस हुआ था सिर्फ एसआईपी से जो investment जा रहा है उसके अंदर। और यहाँ पे जो मई का महीना है वहां पे 21,000 करोड़ से ऊपर, 21,000 करोड़ प्लस का जो एसआईपी के थ्रू investment है वो गया है। Total investment 35,000 crore and SIP के थ्रू, ओनली एसआईपी के थ्रू 21,000 करोड़ के आसपास मान सकते हो। डेट funds की बात करते हैं तो सबसे ज्यादा लिक्विड फंड के अंदर investment गई है 25,000 करोड़ के पास लिक्विड फंड के अंदर सिर्फ investment गया है। तो लिक्विड फंड के अंदर ज्यादा इसीलिए जाता है क्योंकि वहां पे लोग लिक्विड पैसा डालते हैं थोड़े दिन, मतलब एक महीना से लेकर 10 दिन से लेकर 5 दिन से लेकर 6 महीना, एक साल, मतलब जितने भी समय के लिए डालना हो लिक्विड फंड के अंदर पैसा लोग डाल देते हैं, इसलिए वहां पे पैसा सबसे ज्यादा जाता है। इसके बाद जो सेकंड मनी मार्केट फंड है उसके अंदर काफी पैसा गया है। अगर हम हाइब्रिड funds की बात करते हैं तो वहां पे लगभग 17,000 करोड़ का Inflow गया है। हाइब्रिड funds कहने का मतलब वैसे funds जो कि इक्विटी में भी इन्वेस्ट कर रहे हैं, डेट में भी इन्वेस्ट कर रहे हैं, कमोडिटी में भी इन्वेस्ट कर रहे हैं, अपने अकॉर्डिंग जहां मन कर रहा है वहां इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो 17,000 करोड़ से ऊपर का Inflow वहां पे भी गया है। तो टोटल इक्विटी और डेट को मिला देते हैं तो 1.11 लाख करोड़ का Inflow सिर्फ और सिर्फ मई के महीने में गया है। Mutual funds के अंदर में मतलब मेजोरिटी ज्यादा पैसा डेट में गया है और हमेशा ऐसा ही जाता है। इसके अलावा टोटल जो एसेट अंडर मैनेजमेंट है सारे mutual funds का वो पहुंच चुका है 59 लाख करोड़ के पास। तो हमें एक कंटिन्यूअस ग्रोथ mutual funds के अंदर में देखने को मिल रही है और काफी बेहतरीन सारी चीजें हैं। बस यही एक चीज थोड़ी सी मुझे सही नहीं लग रही इन्वेस्टर के बारे में कि वो सेक्टोरल funds पे बहुत ज्यादा डिपेंडेंट होते जा रहे हैं। हर मंथ हमें यही देखने को मिल रहा है कि सेक्टोरल funds के अंदर वैल्यू बढ़ा रहे हैं। दिक्कत इससे नहीं कि वो इन्वेस्ट कर रहे हैं, दिक्कत इससे है कि इसमें मेजॉरिटी में ज्यादातर जो इन्वेस्टर होंगे उनको पता नहीं होगा कि वो क्यों इन्वेस्ट कर रहे हैं उस सेक्टर के फंड में। ना उन्होंने एनालिसिस की होगी, ना उन्होंने उनका कोई फ्यूचर गोल होगा उस स्कीम को लेकर, ना कोई उनका टारगेट होगा कि हाँ इतने समय में इतना रिटर्न मिलेगा या इतने समय में इन्वेस्ट कर रहा हूं, इस चीज के लिए इन्वेस्ट कर रहा हूं।
ये उनका कुछ सेक्टर के बारे में पता नहीं होगा, उन्होंने बस देखा होगा कि पिछले एक साल में 100 परसेंट का रिटर्न मिल गया है तो मैं जाके इन्वेस्ट कर दे रहा हूँ। यही दिक्कत है बस, इसके अलावा कोई दिक्कत मुझे यहाँ पे नहीं दिख रही है। बाकी सब कुछ बहुत बढ़िया mutual fund के लिए यहाँ पे जा रहा है सारी कैटेगरीज के अंदर भी।